मैं sunil kumar Prajapati, आप लोगों का आदर्श क्लास में स्वागत है। अभी हम लोग स्टडी कर रहे हैं मतलब क्लास ट्वेल्व मैथमेटिक्स का। In this video we will discuss the problems on the topic elementary operation of the matrix. In the last video we have discussed how to reduce a matrix A into identity matrix and then identity matrix into B matrix. ये हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं कि एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल है हमारे पास, अभी हम टू बाई टू ऑर्डर का बताएंगे, then after हम थ्री बाई थ्री ऑर्डर का भी आपको डिस्कस करके बताएंगे, ठीक है। पहले आप टू बाई टू ऑर्डर का समझिए, कंसेप्ट को आप जनरेट कीजिए, ठीक है। जब कंसेप्ट आपका बहुत बुलंद हो जाएगा तो आप थ्री बाई थ्री ऑर्डर का भी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आप बहुत ईजी तरीका से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसका इन्वर्स हमको निकालना है। क्वेश्चन है using elementary operation find the inverse of the matrix. Elementary operation के यूज करके हमको इसका इन्वर्स फाइंड आउट करना है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो हमको करना क्या है कि हमने जब आपको बताया था जब भी हम इस प्रकार के मैट्रिक्स का इन्वर्स हमको निकालना हो with the using of elementary operation, तो सबसे पहला आपका स्टेप क्या होता है? सबसे पहला इस जो स्टेप है वो होता है ए is equal to, आप क्या लिख सकते हो, आई मल्टीप्लाई ए, इस तरह आप लिख सकते हो। तो उसके बाद आप क्या करो, ए की वैल्यू को पुट करो, one minus two, two minus six, ये आपके पास ए की वैल्यू हो गई, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है, ये एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ठीक है। और इस आइडेंटिटी मैट्रिक्स को हम लोग उसी ऑर्डर का लिखेंगे जिस ऑर्डर का हमारे पास ए का मैट्रिक्स होगा, ठीक है। तो क्योंकि ये टू बाई टू ऑर्डर का है तो हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी टू बाई टू ऑर्डर का ही लिखेंगे। तो जब टू बाई टू ऑर्डर का लिखेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, वन जीरो जीरो वन, ये आ गया हमारे पास टू बाई टू ऑर्डर का एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स। Then after हम क्या लिखने वाले हैं, ए, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स अभी हम क्या करने वाले हैं, हमको इसको आई में कन्वर्ट करना है। इसको जो भी इसमें चेंजेस करेंगे उसके कोरस्पॉन्डिंग इसमें चेंजेस होंगे। तो हमको इसको आई में कन्वर्ट करते करते ये मैट्रिक्स हमको बी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आई में कन्वर्ट हो जाएगा, then I जो है बी में कन्वर्ट हो जाएगा, ये हमको करना है। तो इसको आई में कन्वर्ट करने के लिए मतलब इन दो नंबर्स को हमको वन वन बनाना है और इन दो नंबर्स को जीरो करना है, मतलब इसकी तरह करना है हमको। तो हम क्या करते हैं, देखिए यहाँ तो ऑलरेडी वन है, ठीक है। हमको क्या करना है, इन दोनों को जीरो बनाना है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें माइनस दो से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए तो अप्लाई कर देते हैं। हम लोग यहाँ पर पहले रो ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। तो क्या लिखेंगे, क्योंकि हमको रो टू में चेंजेस करना है तो हम लिखेंगे रो टू, ठीक है। इस तरह रो टू में हमको क्या करना है, चेंजेस, जिसमें चेंजेस करने रहते हैं उसको हम पहले लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है, और साथ में यही चीज़। तो हम क्या करने वाले हैं, रो टू में ऐड करने वाले हैं, ठीक है, minus two multiply of R one को, ठीक है। आर वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करके इसमें क्या करने वाले हैं, ऐड। चलिए आइए देखते हैं। तो हमारे पास चेंजेस होगा रो टू में, इस मैट्रिक्स के भी रो टू में चेंजेस होगा, इस मैट्रिक्स के भी रो टू में, में ही चेंजेस होगा। रो वन और रो वन दोनों का क्या उतरेगा, सेम। तो आप रो वन को तो आप सेम उतार लीजिए, यहाँ से आ जाएगा वन, यहाँ से आ जाएगा माइनस टू, ठीक है। इधर भी आ जाइए, इधर भी देखिए ये आ जाएगा वन, ये आ जाएगा जीरो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस फार्मूला के अकॉर्डिंग जो हमने फार्मूला बनाया R two plus minus two multiply R one, तो देखिए are to का पहला एलिमेंट कितना है दो, ठीक है, दो multiply minus two multiply minus one, तो माइनस वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करो, सॉरी वन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करो तो माइनस टू, और are to का वैल्यू ऑलरेडी टू है तो कितना हो जाएगा जीरो। हम करके बता देते हैं आपको, आप समझिए। Are to का वैल्यू यहाँ पर कितना है दो, तो दो लिखिए, फिर है minus two multiply R one, R one का वैल्यू वन, तो ये हो जाएगा टू माइनस टू, आंसर क्या आ गया जीरो, तो देखिए यहाँ पर जीरो आ गया, ठीक है। फिर क्या करना है आपको माइनस सिक्स लेना है, फिर आप माइनस सिक्स ले लो, प्लस माइनस टू मल्टीप्लाई कितना है यहाँ पर माइनस टू, ठीक है ना। हमने क्या किया, माइनस टू ऑलरेडी है हमारे पास, और यहाँ पर कितना माइनस सिक्स, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस सिक्स, इधर हो गया फोर, तो आंसर कितना आ गया माइनस टू, तो आप यहाँ क्या लिख सकते हो माइनस टू, ठीक है। ये तो हो गई बात किसकी, इधर वाले मैट्रिक्स की। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा उधर वाला मैट्रिक्स, इसमें क्या चेंजेस होगा, आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए इसका are to का जो एलिमेंट है वो है zero plus minus two multiply R one, R one का वैल्यू कितना है वन, तो हो जाएगा जीरो माइनस टू यानी कि माइनस टू, यहाँ पर आंसर आ गया आपके पास माइनस टू, ठीक है। अब आप क्या करें, दूसरा एलिमेंट देखिए, यहाँ पर are to का वैल्यू कितना है वन, फिर वन मल्टीप्लाई माइनस टू और आर वन का वैल्यू कितना है जीरो, तो जाएगा वन माइनस टू यानी कि माइनस वन, सॉरी यहाँ जीरो आ जाएगा ना, तो आंसर आ जाएगा वन, तो यहाँ पर आंसर क्या मिल गया आपको वन, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो ये वाला आपको क्लियर हो गया। अब देखिए ये वाला तो जीरो बन गया, हमको सिर्फ इसको जीरो बनाना है। तो आप क्या करो, दोनों का साइन तो माइनस है, अगर हम are to में से आर वन को घटा दें, यानी आर वन में से अगर are to को घटा दें तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आइए बनाते हैं। आर वन में हमको चेंजेस करना है, यानी कि हमको इसको जीरो बनाना है इसको, तो हम आर वन में चेंजेस करेंगे तो हम आर वन को पहले लिखेंगे। हम क्या लिखने वाले हैं, R one tends to R one में से सब्ट्रैक्ट किसको करेंगे, are to को, ठीक है, क्योंकि सब्ट्रैक्ट करेंगे तभी इनका साइन चेंज होगा, एक माइनस में एक प्लस में हो जाएगा। तो are to are one में चेंजेस करने वाले हैं, इसलिए are to को एज it लिख लेंगे हम लोग। तो देखिए are to को एज it लिख लेते हैं जीरो माइनस टू, इधर देखिए are to को माइनस टू और वन, ठीक है, यहाँ क्या आ गया ए। आइए देखिए क्या लिखा हुआ, आर वन में से are to को घटाना है। चलिए आइए वन में से जीरो घटाओ, वन में से जीरो, are one मतलब वन और are to मतलब जीरो, तो वन माइनस जीरो कितना आ गया वन, तो आप यहाँ कितना लिखने वाले हो वन, ठीक है। माइनस टू में से माइनस टू घटाओ तो माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा, तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। अब आ जाइए इधर, वन में से माइनस टू घटाना, तो माइनस टू और माइनस प्लस टू और वन, तो यहाँ आंसर आ जाएगा थ्री, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ क्या है जीरो माइनस वन, तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर माइनस वन। देखिए यहाँ आ गया माइनस वन, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए अब देखिए यहाँ तो ऑलरेडी वन है, इसको हमको वन बनाना है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस माइनस टू को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं माइनस वन बाई टू से, वो भी किसका कौन सा रो है, रो टू। तो हम क्या लिखेंगे, रो टू, ठीक है, multiply minus one by two, यानी are to को माइनस वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो जब माइनस वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, वन वाला सेम उतर जाएगा, वन जीरो, है ना, यहाँ जो है zero multiply minus one by two minus two multiply minus one by two, ठीक है। इधर आ जाओ, ये थ्री इसी तरह आ जाएगा थ्री, ठीक है, minus one minus two multiply minus one by two one multiply minus one by two, ठीक है, इस प्रकार से आ गया। तो देखिए जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको मिल जाएगा वन, ये जीरो, ये भी जीरो, ये कट के वन बन जाएगा, यहाँ से वन आ गया। इधर आप देख लीजिए ये आ गया आपके पास थ्री, ये है माइनस वन, ये वन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस वन बाई टू, और यहाँ क्या आ गया ए, ए को लिखना ना भूलें, ये ए आया, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आया। आप देखिए इसको ध्यान से, ये आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है, वन वन जीरो जीरो। इधर आपको इसके कोरस्पॉन्डिंग जो इसमें चेंजेस कर रहे थे उसके अकॉर्डिंग इसको चेंज किए तो हमको ये मैट्रिक्स ऐसा हो गया। अब इस ए को इधर उठा के लेके आ जाओ, ठीक है, हम इसको रफ करने वाले हैं, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो स्क्रीन को पॉज करके आप इसको लिख लीजिए, ठीक है। चलिए देखिए अब हम इसको लिखेंगे तो ए जब इधर आएगा तो ये तो आइडेंटिटी बन गया, तो ये हो जाएगा ए इनवर्स आई, ठीक है, और आंसर क्या आ जाएगा three minus one one minus one by two, ये आंसर आया, ठीक है। तो कुल मिलाकर के हमारे पास ए इनवर्स, ठीक है, is equal to three minus one, ठीक है, और one minus one by two, ठीक है, ये आ गया हमारे पास ए इनवर्स का आंसर। समझ में आया, ठीक है। चलिए अब इसी क्वेश्चन को हम आपको कॉलम ऑपरेशन से बता देते हैं, मतलब दोनों तरीका से बता देते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है by using the column operation. लिख लीजिए इसको स्क्रीन को पॉज करके। चलिए इसी क्वेश्चन को जो है हम आपको कॉलम ऑपरेशन से बताते हैं, है ना, by applying the column operation, क्योंकि हमारे पास टू बाई टू ऑर्डर का ये क्या है, मैट्रिक्स है। तो वही चीज सबसे पहले A is equal to I, ठीक है, और यहाँ क्या लिखने वाले ए, जब हम कॉलम ऑपरेशन लगाएंगे तो फिर से इसको लिख ही लेते हैं, क्या हमारे पास one minus two two minus six, ये हमारे पास आंसर है, ठीक है। इधर क्या है हमारे पास आइडेंटिटी वन जीरो जीरो वन, ठीक है, और यहाँ क्या है ए। कॉलम ऑपरेशन लगाना है तो देखिए ये तो ऑलरेडी वन है, ठीक है, यहाँ पर क्या है माइनस टू, तो हम क्या करेंगे इसको टू से ऐड करके इसमें ऐड कर देंगे तो आंसर जीरो बन जाएगा, यानी कि हमको कॉलम टू में चेंजेस करना है। तो हम क्या लिख देते हैं, यहाँ लिखेंगे कॉलम टू, ठीक है, और यहाँ पे लिखेंगे column two, two multiply column one, column one में दो से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करेंगे तो हमारा आंसर जीरो आ जाएगा। कॉलम टू में हम चेंजेस करने वाले हैं, यानी कॉलम वन में कुछ चेंज नहीं होगा, इस वाले एलिमेंट में कुछ चेंज नहीं होगा, इस वाले एलिमेंट में कुछ चेंज नहीं होगा। इसको लिख लेते हैं एज it. जब हम इसको एज it लिख लेंगे वन और यहाँ हो गया टू, ठीक है, इधर इसको छोड़ दीजिए, इधर भी देखो वन जीरो है ना, इधर कॉलम टू को छोड़ दीजिए, यहाँ लिखिए ए। अब आ जाइए, देखिए कॉलम टू का पहला एलिमेंट क्या है माइनस टू, ठीक है, minus two plus two multiply column one, column one का एलिमेंट कितना है वन, तो आंसर ओवरऑल कितना आ गया जीरो। देखिए यहाँ पर बन गया जीरो, ठीक है। अब आ जाइए इसमें देखिए यहाँ पर कॉलम टू का एलिमेंट कितना है, कॉलम टू का एलिमेंट है minus two minus six sorry minus six, और यहाँ पर कितना है टू, तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस सिक्स प्लस फोर, यानी कि आंसर आया माइनस टू, तो यहाँ पर आ गया माइनस टू, ठीक है, ये समझ में आया। चलो अब आ जाओ इधर वाले में, यहाँ आपको क्या करना है, चेंजेस करना है कॉलम टू में। तो कॉलम टू पहले लिखा है तो कॉलम टू का एलिमेंट क्या है जीरो, फिर है two multiply column one, column one का एलिमेंट कितना आ गया वन, तो ओवरऑल आंसर यहाँ से क्या है टू, देखिए यहाँ आंसर आ गया टू, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए कॉलम टू का, कॉलम टू का एलिमेंट कितना है वन, तो यहाँ लिखेंगे वन, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे two multiply column one, column one का एलिमेंट जीरो, तो आंसर कितना आ गया वन, तो आप यहाँ क्या लिखने वाले हो वन, तो आपको ये मिल गया, आपके आपको यहाँ से क्या मिल गया ये एक मैट्रिक्स, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, अब आप ध्यान से देखिए ये जीरो बन चुका है, इसको जीरो बनाना है, तो हम क्या करें इसको इसमें ऐड कर देते तो जीरो बन जाएगा, माइनस टू और प्लस टू क्या बन जाएगा जीरो। करना क्या हमको कॉलम वन में अभी हमको वर्क करना है, तो हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर कॉलम वन में है ना, column one tends to column one plus column two, यानी कॉलम वन में हमको कॉलम टू ऐड करना है, कॉलम वन में चेंजेस होगा तो कॉलम टू तो सेम आ जाएगा। चलिए फिर से आ जाइए, देखिए कॉलम टू को लिख लीजिए जीरो और माइनस टू, ठीक है, बराबर इधर कितना है टू और वन, ठीक है, ये क्या हो गया ए। कॉलम वन में देखिए जीरो और वन कितना आ गया वन, तो यहाँ पर आंसर आ गया वन। माइनस टू और प्लस टू कितना आ गया जीरो, तो यहाँ आ गया जीरो। इधर आए टू और वन कितना हो गया थ्री, तो यहाँ लिखिए थ्री। वन और जीरो कितना हो गया वन, तो यहाँ लिखिए वन, हो गया। अब इस माइनस टू को सिर्फ वन बनाना और हमारा आंसर आ गया। तो हम क्या करने वाले हैं, इस कॉलम टू को मल्टीप्लाई कर देते हैं, सॉरी ये जो कॉलम टू है ना, इस कॉलम टू को मल्टीप्लाई कर देते हैं माइनस वन बाई टू से।
चलिए आइए, तो हम क्या करेंगे, कॉलम टू मल्टीप्लाई, ठीक है, minus one by two column two, column two को माइनस वन बाई टू से मल्टीप्लाई, तो ये तो सेम उतर जाएगा। Column one same, one zero zero minus two multiply minus two, इसको भी मल्टीप्लाई करिए दो, तो जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही आंसर आने वाला है। ये हो गया थ्री और ये हो गया आपके पास, ठीक है, वन, ये हो गया थ्री और ये क्या हो गया वन। इधर आ जाओ, ये वाला देखो कितना हो जाएगा, two multiply minus one by two और ये हो जाएगा one multiply minus one by two. इधर क्या आ गया ए, तो देखो ये बन गया वन, ये आ गया जीरो, ये हो गया जीरो और ये भी क्या आ गया वन। इसके क्रॉसपॉन्डिंग आ जाओ, ये हो गया थ्री, यहाँ हो जाएगा माइनस वन, ये हो गया वन, ये हो जाएगा माइनस वन बाई टू और यहाँ से क्या आ गया ए। ठीक है, स्क्रीन को पॉज करके इसको लिखिए क्योंकि इधर रफ करेंगे। चलिए देखिए, अब आप देख सकते हैं इससे पहले जो हमने रो ऑपरेशन यूज किया था उसमें भी यही आंसर आया था, कॉलम ऑपरेशन किया उसमें भी यही आंसर आया। मतलब आप कोई भी ऑपरेशन लगाइए आंसर वही आएगा, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि अगर आपने स्टार्टिंग में रो ऑपरेशन लगाया तो टिल the finish question आपको उसमें रो ऑपरेशन यूज करना है। कॉलम अगर आपने यूज किया स्टार्टिंग में तो कॉलम ही यूज करें, रो और कॉलम एक ही क्वेश्चन में एक साथ नहीं अप्लाई किया जाएगा। ठीक है, तो ए जब इधर आ जाएगा तो ये आई बन गया, तो ये बन जाएगा ए मल्टीप्लाई आई, यहाँ हो जाएगा ए इनवर्स, और इधर जाएगा three minus one one minus one by two. ठीक है, ये आ गया हमारे पास एक मैट्रिक्स। ठीक है, तो ए इनवर्स हमारे पास निकल करके आ चुका है three minus one one minus one by two, ये आ गया हमारे पास आंसर ए इनवर्स। ठीक है, समझ में आया। चलो एक क्वेश्चन लेते हैं हम लोग थ्री बाई थ्री ऑर्डर का, उसको भी बनाते हैं तो उससे क्लियर हो जाएगा।